Hello everyone, welcome back to my channel the sewing room. आज की वीडियो बिगनर्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे कि आप नॉर्मली डेली वियर के लिए सिंपल ट्राउज़र की कटिंग और stitching कैसे कर सकती हैं, जो हमारा काफ़ी कंफर्टेबल ट्राउज़र बनेगा। पहले हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके इस तरह से रखना है। यह फैब्रिक की खुली साइड रहेगी और यह बंद साइड। सबसे पहले हम फैब्रिक के ऊपर की साइड से दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे, जो हमारा अंदर की तरफ फोल्ड होगा और उसमें इलास्टिक डलेगी। इसके नीचे की तरफ हम आसन की मार्किंग करेंगे। वैसे तो स्टैंडर्ड साइज बारह इंच का होता है, हम डबल एक्सल साइज का ट्राउज़र बना रहे हैं तो इसमें बारह इंच परफेक्ट रहेगा। तो बारह इंच पर हम मार्किंग कर लेंगे। अब ट्राउज़र की हम चौड़ाई रखेंगे। चौड़ाई आप अपनी अकॉर्डिंग रख सकती हैं। मैंने साढ़े बारह इंच इसकी चौड़ाई रखी है। अगर आप और ज़्यादा लूज ट्राउज़र चाहती हैं तो तेरह इंच भी आप रख सकती हैं। बारह इंच स्टैंडर्ड साइज़ होता है जो एक परफेक्ट ट्राउज़र बनता है। ट्राउज़र के हम आसन को थोड़ा और चौड़ा करेंगे। वैसे तो यहाँ पर एक फैब्रिक भी डलता है, लेकिन हम यहाँ पैंट कट का ट्राउज़र बना रहे हैं जो हमारा इजीली बन जाए। पैंट कट की कटिंग वैसे तो इस शेप की आती है, लेकिन अगर आप डेली वेयर के लिए एक कंफर्टेबल ट्राउज़र चाहती हैं जिसमें उठने बैठने में आपको काफ़ी अच्छा फील हो, तो इसके लिए हम आसन के सेंटर पर मार्किंग करेंगे, यानी छः इंच पर, और यहाँ से इस तरह से हम सीधी गोलाई में मार्किंग करेंगे। डेली वेयर के लिए कंफर्टेबल ट्राउज़र की मार्किंग यही होती है, तो आप आसन में इस तरह से मार्किंग ज़रूर करें। अब नीचे की तरफ हम थर्टी फोर इंच पर अपने ट्राउज़र की लंबाई रखेंगे। दो से डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे जो अंदर की तरफ फोल्ड होगा। अगर गाइज आप लंबाई में और पिंटक्स का डिज़ाइन बनाना चाहती हैं तो लंबाई की मार्किंग आप तीन से चार इंच एक्स्ट्रा रखें। अच्छे से हम लंबाई में मार्किंग कर लेंगे और सात इंच चौड़ा मैं बॉटम रखूँगी और इसमें भी डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। अब गाइज आता है हमारा मेन पार्ट, यानी ट्राउज़र की परफेक्ट फिटिंग। अगर हम ट्राउज़र की परफेक्ट फिटिंग अपनी स्केल की हेल्प से इस तरह से लेंगे तो गाइज नी यानी हमारे फुट के नीचे के पार्ट से यह काफ़ी ढीला हो जाता है, जिसमें ट्राउज़र का परफेक्ट लुक नहीं आ पाता है। तो इसके लिए गाइज आप इस तरह से अपनी स्केल को रखें, यानी ढाई से तीन इंच ऊपर की तरफ से कम, और यहाँ पर आप सीधी मार्किंग कर सकते हैं। इससे आपके ट्राउज़र का नी का पार्ट थोड़ा कम हो जाएगा।
अब ऊपर की साइड से हम इसको इस तरह से रखेंगे, एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा कर कर ही, और ऊपर की साइड से इसको ढीला इस तरह से मार्किंग करेंगे और ऐसे परफेक्ट ट्राउज़र की मार्किंग हो जाएगी। एक सिलाई से आप इजीली इस तरह का ट्राउज़र बना सकती हैं। इसको स्टिच करना भी बहुत ही इजी है। बिगनर्स के लिए तो यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अब गाइस ट्राउज़र के आमने सामने वाले पार्ट को हम एक साथ स्टिच करेंगे। दोनों साइड के पार्ट को इसी तरह से हमें स्टिच कर लेना है। एक सिलाई के ट्राउज़र में एक प्रॉब्लम यह भी आती है कुछ गर्ल्स को कि जब वो ट्राउज़र को पहनती है तो घुटने पे से वह बाहर की तरफ निकल जाता है, जिससे ट्राउज़र का लुक अच्छा नहीं आता है। तो इस तरह से आप ट्राउज़र के सेंटर में बैक साइड से पहले एक पैर की सिलाई लगाएं और इसके बाद फ्रंट साइड से किनारी किनारी पर इस तरह से ट्राउज़र घुटने पे से बाहर की तरफ भी नहीं निकलेगा और उसका लुक भी परफेक्ट आएगा। अब हम आसन को भी इसी तरह से स्टिच करेंगे। ऊपर की साइड भी किनारी पर एक सिलाई ज़रूर लगाएंगे, इससे यह काफ़ी अच्छे से पक्का हो जाएगा। दूसरी साइड से भी हम आसन को इसी तरह से स्टिच कर लेंगे। अब नीचे के बॉटम में अपनी पसंद की अकॉर्डिंग हम डिज़ाइन बनाएंगे या फिर ऐसे भी आप अंदर की तरफ फोल्ड कर सकती हैं। डिज़ाइन हमने ऑलरेडी बना लिया था, आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए। अगर आप इस डिज़ाइन की कटिंग stitching सीखना चाहती हैं तो गाइस चैनल पर विजिट करें, पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा। साइड से अब हम अपनी ट्राउज़र पर stitching करेंगे। सेंटर से ट्राउज़र पर पहले हम एक्स्ट्रा पाँच इंच करेंगे इस तरह से स्टिच, दूसरी साइड से फिर से इसी तरह से करेंगे। इससे सेंटर में हमारे ट्राउज़र के डबल सिलाई आ जाएगी, जिससे यह अच्छे से पक्का हो जाएगा। ट्राउज़र में हम लास्टिक को अटैच करेंगे, तो इसके लिए हम ट्राउज़र को लास्टिक के सेंटर से निकाल लेंगे और नीचे वाला फैब्रिक भी ऐसे ही लेके जाएंगे। इससे लास्टिक हमारे ट्राउज़र में एक साथ डल जाएगी। कुछ गर्ल्स पहले फैब्रिक को फोल्ड करती हैं, उसके बाद लास्टिक को डालती हैं, तो उनके लिए यह काफ़ी हेल्पफुल होगा। इससे आप एक साथ ही दोनों काम इजीली कर सकती हैं। गाइस सिलाई लगाते टाइम आप यह भी ध्यान रखें कि लास्टिक के ऊपर सिलाई ना आए, इससे लास्टिक और फैब्रिक इधर उधर नहीं हो पाएंगे, यानी बैलेंस में नहीं बन पाएंगे। अब हम फैब्रिक को चारों तरफ इक्वल कर लेंगे इस तरह से खींचते हुए, और लास्टिक के सेंटर में इस तरह से हम फैब्रिक को और लास्टिक को एक साथ खींचेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। इससे फैब्रिक बैलेंस में एक साथ बना रहेगा, इधर उधर नहीं जाएगा।
और परफेक्ट हमारा ट्राउज़र इस तरह से बनकर तैयार हुआ है। गाइज आई थिंक आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।